मेलिसैंडे। कून्स नाम के राज्य में, जहां वरदान मिलने से पहले श्राप मिलते थे, एक भले राजा और रानी के यहाँ एक सुंदर राजकुमारी ने जन्म लिया। उन्होंने प्यार से उसका नाम मेलिसैंडे रखा। उसके लंबे चमकदार बाल असली सोने के और उसकी आंखें बहुत ही सुंदर थीं। राजा और रानी खुद को खुशनसीब समझते थे और वो राजकुमारी मेलिसैंडे के क्रिस्निंग के बारे में बात कर रहे थे और उन्होंने फैसला किया कि वो एक भी परी को नहीं बुलाएंगे। वैसे बहुत सी परियां हमसे नाराज और गुस्सा होने वाली हैं। अगर हम किसी भी परी को नहीं बुलाएंगे तो वो नाराज तो होंगी ही।
या फिर वो सब गुस्सा होंगे।
और बिल्कुल यही हुआ। अगले दिन करीब चालीस से अस्सी परियां महल में आ गईं।
तुमने हमें आमंत्रित क्यों नहीं किया? ये सरासर गलत है। मैं चाहूंगी कि राजकुमारी गंजी हो जाए। और मैं चाहूंगी कि राजकुमारी बन जाए।
बस, एक और शब्द नहीं मेरी बेटी के खिलाफ। सभी परियां चौंक गईं। आप सब इतने कठोर कैसे हो सकते हो? आपको क्या लगता है परियां कैसे बनते हैं? जो उदार और दयालु होती हैं वो ही परियां बनती हैं। अपने पंख, छड़ी या चमक दमक से कोई परी नहीं बनती, बल्कि प्यार और साफ दिल से। परियों को अपनी गलती का एहसास हुआ। मेलोवला और बाकी सभी परियों ने माफी मांगी और शर्मिंदा होकर वहां से चले गए। पर जो होना था वो हो चुका था। राजकुमारी के सर पे जो सुनहरे घने बाल थे वो सब चले गए। राजकुमारी के साथ आगे क्या होगा ये सोचकर राजा और रानी बहुत दुखी थे। मेलिसैंडे का बचपन बहुत मुश्किलों से भरा था। लोग उसे घूर घूर कर देखते और उसके बारे में बातें करते थे।
पापा, इसमें मेरी क्या गलती कि मेरे सर पर बाल नहीं? क्या इसकी वजह से मैं कम सुंदर दिखूंगी?
आह, तुम कैसी दिखती हो सुंदरता उसमें नहीं है बेटा। चाहे तुम बड़ी हो या छोटी, तुम्हारे बाल हो या ना हो, लोग हमेशा तुम्हारे बारे में बात करेंगे। पर जब तक तुम्हें खुद से प्यार है और तुम दूसरों से अच्छे से पेश आओ, कोई भी तुम्हारे रास्ते में नहीं आ सकता। ये बातें सुनकर ही राजकुमारी बड़ी हुई और उसने खुद से प्यार करना सीखा। उसे अपना गंजा सर पसंद था और रेशम की टोपियां और वो हर टोपी जो रानी लेकर आती थी जो उसके सर को धूप से बचाए।
राज्य के लोग, जैसा कि राजा ने उसे बताया था, कभी भी राजकुमारी से खुश नहीं थे। और एक दिन शाही महल के अटारी में
आह, राजकुमारी को बालों के लिए जादू चाहिए। महाराज बड़े ही होशियार हैं, वो जरूर कुछ ना कुछ सोचेंगे। उन्हें सोचना होगा। राजकुमारी के बालों को एक आधुनिक जादू चाहिए। मैं चाहती हूँ कि जब राजकुमारी उठे तो उनके बाल सुनहरे और एक गज लंबे हों और हर दिन वो एक इंच बढ़े और हर बार काटने पर वो तेजी से दो गुना ज्यादा बढ़ने लगे।
राजा, रानी और सभी नर्सेस राजकुमारी को देखकर चौंक गए। उसके बाल सुनहरे थे जो उसके सर से एक गज लंबे थे। एक मिनट, जो जादू मेरी फेरी गॉडमदर ने मुझे शादी में दिया था वो गायब है। क्या तुम में से किसी ने अटारी में जाकर उस जादू का इस्तेमाल किया? सच सच बताओ। नर्सेज ने आगे बढ़कर सच बता दिया। उन्होंने माफी मांगी, पर राजा पहले ही अनुमान लगा चुका था जो आगे होने वाला था। राज्य में सब लोग बातें कर रहे थे कि कैसे राजकुमारी के सर पे जो सुनहरे बाल थे वो हर एक दिन एक इंच लंबे हो रहे थे। नहीं, वो बस सोना है। या तो राजकुमारी के सर पे हीरे होने चाहिए या फिर बाल ही नहीं। दूसरी ओर राजकुमारी अपने बालों को नहीं संभाल पा रही थी। हर सुबह जैसे ही राजकुमारी नाश्ता करने के लिए बैठती, उसके बाल पहले एक कुर्सी पर जम जाते, फिर दूसरे, फिर तीसरे और फिर सभी दस के दस पर। जल्दी ही सारे महल में घने सुनहरे बालों का बगीचा बन गया था।
ओह!
राजकुमारी मेलिसैंडे ने अपनी जादुई बालों को काटने के लिए एक जादुई सीजर की मांग की। राजा मान गया और अपने गॉड मदर से जादुई सीजर्स की मांग की। और जैसे ही जादुई सीजर्स आए, राजकुमारी उन पर झपट पड़ी।
जादुई सीजर्स, जादुई सीजर्स, जो सिर्फ जादुई बाल को ही काटते हैं, प्लीज मेरे सारे बाल ले लो और मुझे मायूसी से आजाद करो।
और फिर क्या, एक बार फिर राजकुमारी के सारे बाल चले गए।
मुझे लंबे बाल ज्यादा पसंद थे।
पर मेलिसैंडे की खुशी थोड़े समय के लिए ही थी, क्योंकि उसके बाल उसकी लंबाई से दुगने बढ़ने लगे और फिर हर दिन दुगने हो गए। हर रात महल में एक ही चीज होती थी। हर रात राजकुमारी अपने सारे बाल काट देती और सुबह में उसके बाल दुगने उग जाते और पहले से भी दो गुना तेजी से। राजकुमारी को एक अलग कमरे में शिफ्ट किया गया और हर सुबह उसे अपने ही बालों से बचाया गया। और ऐसी ही एक रात को राजकुमारी खिड़की के पास बैठकर अपनी किस्मत पर रो ही रही थी
<laughs>
कि अचानक उसे एक फुसफुसाहट सुनाई दी। राजकुमारी, राजकुमारी मेलिसैंडे, मैं पूरब से राजकुमार फ्लोरिजल हूँ।
हाँ,
मैंने आपके अनोखे मसले के बारे में सुना है और मेरे पास इसका हल है। राजकुमार फ्लोरिजल ने राजकुमारी मेलिसैंडे से कहा कि इस मसले का हल ढूंढकर कल वो राजा से मिलने वाला है। इस बीच उसने जोर दिया कि वो सोए नहीं और सुबह होते ही जब जादुई सीजर्स आए तो वो उसे बुलाए।
तुम्हें एक मौका दे सकती हूँ क्योंकि मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं। तुम अच्छे इंसान लगते हो। जैसा तुमने कहा मैं बिल्कुल वैसा करूंगी।
राजकुमार और राजकुमारी ने पूरी रात बातें की और अगली सुबह
राजकुमार, ये फिर से उग रहे हैं।
राजकुमार फ्लोरिजल ने राजकुमारी को खिड़की से नीचे उतरकर जमीन पर खड़े रहने के लिए कहा और जैसे ही बालों को काटा गया, हैरानी की बात थी कि वो वापस नहीं आए।
तुमने ये कैसे किया?
मैंने राजकुमारी के बालों को नहीं काटा, बस राजकुमारी को उनके बालों से अलग कर दिया। क्या बात है, कमाल कर दिया राजकुमार फ्लोरिजल।
बहुत बढ़िया, क्या बात है राजकुमार फ्लोरिजल।
नहीं राजकुमार, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैथमेटिशियन राजा सही था। अब जबकि राजकुमारी को उसके बालों से अलग कर दिया गया, बाल उगने बंद हुए पर वो श्राप पलट गया और अब राजकुमारी बड़ी होने लगी।
वो
हो नहीं, ये मैंने क्या कर दिया?
पापा, मदद करो।
कुछ देर सोचने के बाद राजा राजकुमारी को बगीचे में लेकर आ गया और देखते ही देखते राजकुमारी छह फीट बड़ी हुई, फिर नौ फीट, फिर बारह और फिर पंद्रह।
क्या इसका बढ़ना बंद भी होगा?
वैसे वो उतनी ही लंबी होगी जितने लंबे उसके बाल थे जब उन्हें अलग किया गया, और दो गुना तेजी से। तो जवाब ना है, लेकिन उसके बढ़ने की गति जरूर कम हो जाएगी। राज्य में हलचल मच गई थी और फिर जब मेलिसैंडे का बढ़ना कम हुआ, वो नीचे अपने पेरेंट्स को देख रही थी, अपने राज्य को और उस आदमी को जिसे वो पसंद करने लगी थी। मेरे महाराज, मुझे माफ कर दीजिए। निराश मत हो बेटा, मैं समझ सकता हूँ। मैं अभी के अभी गॉड मदर को एक चिट्ठी लिखूंगा और उनसे मदद मांगूंगा। महाराज, क्या आप परी गॉड मदर से एक मिलियन जादुई सीजर्स की मांग कर सकते हैं? राजा मान गया और वहां से चला गया। वापस जवाब और सीजर्स भेजने के लिए परी गॉड मदर को एक और हफ्ता लगेगा। इसी बीच राजकुमारी ने रोना बंद किया और जितना हो सके राज्य की मदद करने लगी। अगर सूरज बहुत तेज होता, वो उसके बीच में बैठ जाती और अपनी विशाल छाया से पूरे राज्य को ढक देती। ओह, अगर वो नहीं होती तो क्या होता? हाँ, पर मुझे पसंद था जब उसके बजाय उसके बाल उगते थे। हमें कितना सोना मिलता था। फिर एक रात, राजकुमारी, मेरे पास आपके लिए एक सरप्राइज है, नीचे देखो।
जादुई सीजर्स?
तैरने के लिए तैयार हो जाइए राजकुमारी। स्पेल को बोला गया और जैसे ही राजकुमारी के बालों को काटा गया, वो लंबाई में कम होने लगी।
माँ, पापा।
अरे, अब फिर से हमें सूरज की गर्मी को सहन करना पड़ेगा। लाखों जादुई सीजर्स को पिघलाकर एक बड़ी सीजर बनाने की तरकीब कमाल थी, पर हम पहले जहां थे फिर से वहीं पर आ गए हैं। उसके बाल फिर से बढ़ने लगे हैं। ज्यादा देर तक नहीं महाराज, परी गॉड मदर ने एक चिट्ठी भी भेजी है और उन्होंने बस एक शब्द लिखा है, स्केल्स। महाराज प्लीज एक बड़े से वेइंग स्केल का इंतजाम कीजिए। कल सुबह मैं आपको बगीचे के ओक ट्री के पास मिलूंगा। और वैसा ही किया गया। एक बड़े से वेइंग स्केल को लाया गया और राजकुमारी को एक तरफ और उसके बढ़ते हुए बालों को दूसरी तरफ बैठाया गया।
अब मुझे जादुई सीजर्स का इस्तेमाल करना है जब स्केल का कांटा बीच में आ जाए। बाल काटने के लिए मैं स्पेल बोलूंगा और आखिरी शब्द बोलने तक सही समय का इंतजार करूंगा। कूंज के लोगों ने बेसब्री से इंतजार किया। उन्होंने अपनी राजकुमारी को बिना बालों के, बढ़ते हुए बालों के और एक बड़े राक्षस के रूप में देखा था। देखने के लिए और बचा ही क्या था। जादुई सीजर्स, जादुई सीजर्स, जो सिर्फ जादुई बालों को काटते हैं। सही जगह से दो गज और काट दो और राजकुमारी को हमेशा के लिए आजाद कर दो। और चमत्कार, उसके ज्यादातर बाल चले गए थे।
राजकुमार फ्लोरिजल, ना मैं बढ़ रही हूँ और ना ही मेरे बाल।
कमाल है, तुमने कर दिखाया। ना ही तुमने राजकुमारी को बालों से अलग किया और ना ही उसके बालों को उससे।
देखो, तुमने कर दिखाया। तुमने इसे श्राप मुक्त कर दिया। ये क्या, अब सोने के बाल नहीं? मुझे पसंद था जब उसके बाल बढ़ रहे थे। राजकुमारी, अब तुम्हारे सुनहरे बाल घुटने तक लंबे हो गए हैं। ये सही है। राजकुमार फ्लोरिजल, तुम्हारी दयालुता और समझदारी ने मेरा दिल जीत लिया। मैं तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहती हूँ, पर जल्दी ही मेरे बाल गिरने लगेंगे क्योंकि ये बाल एक श्राप के असर की वजह से हैं। मैं जैसी हूँ वैसे ही खुश हूँ और उम्मीद है कि तुम मुझे वैसे ही अपनाओगे राजकुमार।
राजकुमारी मेलिसैंडे, तुम्हारा खुद पर विश्वास और तुम्हारे लोगों के लिए प्यार ही मुझे यहाँ खींच कर लाया है और मुझे आपसे बस इसी की उम्मीद है। कूंज के लोगों ने अपनी बहादुर बेटी और समझदार राजकुमार के लिए एक जश्न रखा और उस जश्न में मेलिसैंडे बिना बालों और टोपी के आई, क्योंकि वो जानती थी कि सिर्फ उसकी आवाज ही मायने रखती है और जो उससे प्यार करते हैं। कूंज का राज्य अपनी बहादुर राजकुमारी के लिए खुश हुआ और उन्होंने कसम खाई कि वो खुद को और अपने आसपास सभी लोगों को उसी तरह अपनाएंगे जैसे वो हैं। वैसे ये कुछ लोगों के लिए आसान नहीं था।
जब राजकुमारी लंबी थी तभी अच्छी थी। हाँ।